लोग मानते हैं कागजों पे लिखी जा रही है, कवि जानते हैं कि उतरती है कविता। और वक्त जिसे तुम सारी दुनिया का सरताज समझते हो, मेरी एक दीवार घड़ी में टिक टिक करता रहता है। प्रेम मनुष्य को मूर्ख बनाने के लिए प्रकृति द्वारा रचा गया विधान है। प्रेम की कितनी भी कविताएं सुन लो, अंत में उसका भावार्थ निकालोगे तो आपके हाथ में कुछ नहीं बचेगा।
आ, मुझे फरहत साहब का एक शेर याद आता है, इलाज अपना कराते फिर रहे हो जाने किस किस से, मोहब्बत करके देखो ना, मोहब्बत क्यों नहीं करते। तो हमारे जो अगले रचनाकार हैं उन्होंने इस शेर को अपने ऊपर पूरी तरह से लागू किया है। अभी हाल ही में उनका प्रेम विवाह हुआ है और वो लगातार जिस तरह से मुस्कुरा रहे हैं, आपको यकीन भी हो गया होगा कि इन दिनों प्रेम में डूबे हुए हैं। और हमने सुना है कि जो आंखें बंद करके प्यार करे वो प्रेमिका होती है, जो आंखें दिखा दिखा कर प्यार करे वो पत्नी होती है। मैं चिराग जैन को आमंत्रित करती हूँ दिल्ली से। वो गीत भी इतने पुष्ट लिखते हैं, इतने बढ़िया लिखते हैं और हास्य व्यंग में जब डुबोते हैं तो हंसाते हंसाते आप सबको दीवाना बनाने की भी पूरी कुब्बत रखते हैं। और जब गद्य लिखते हैं तो आप चिंतित भी होते हैं, मनन भी करते हैं, चिंतन भी करते हैं। मुझे नहीं पता कि उनकी भूमिका मुझे किस तरह से बनानी चाहिए थी इस तरह से, लेकिन आपके सामने वो खुद इतने सक्षम हैं कि अपनी भूमिका प्रथम शब्द से ही ऐसी लिख देंगे कि आप लोग तालियां बजाने पर मजबूर हो जाएंगे। एक बार चिराग जैन का जोरदार स्वागत।
जब किसी कवि की भूमिका में उसके परिचय स्वरूप उसकी पत्नी का परिचय दिया जाए, इससे यह स्पष्ट हो जाता है वो कवि कैसा भी हो, पति तो ठीक ठाक ही हो गया होगा। तो मैं थोड़ा बहुत पति हो गया हूँ मुनिंद्रता, बचा हुआ कवि, हाँ थोड़ा बहुत। पंवार जी पति पत्नी वाले विषय पर बहुत सक्रिय हो जाते हैं। आदमी जिस चीज़ का प्यासा होता है जीवन भर उसी को सोचता रहता है। एक बार तालियां वाली बजाकर बताओ कि आचमन शुरू हो चुका है। जब ये कवि सम्मेलन प्रारंभ हुआ था तो सर्वेश भाई ये हॉल खचाखच भरा हुआ था। कुछ लोग यहाँ ये सोच कर आए थे कि यहाँ कवि सम्मेलन का चलता हुआ मनोरंजन मिलेगा, और कुछ लोग ये सोच कर आए थे कि यहाँ आचमन की शुद्ध कविताएं मिलेंगी। जो लोग मनोरंजन तलाशते हुए आए थे उनकी कुर्सियां खाली हो चुकी हैं।
ज्वार भावनाओं का जो मन में उमड़ता है, तब आखरों का रूप धरती है कविता। आस पास घट रहे हादसों की कीचड़ में कुमुदिनी बन के उभरती है कविता। शहीदों की अर्थी पे झरती है कविता, प्रेमियों के प्रेम में संवरती है कविता। लोग मानते हैं कागजों पे लिखी जा रही है, कवि जानते हैं कि उतरती है कविता। हम लोग जब यहाँ बैठे थे तो पंवार जी कह रहे थे कि हैबिट एक ऐसा शब्द है जो कभी नहीं मरता, उसमें से एक एक अल्फ़ाबेट हटाते जाएं तो बाकी जो अल्फ़ाबेट बचते हैं उन सबके अर्थ होते हैं। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आचमन भी वैसा ही शब्द है। आचमन में से आ हटा दें तो चमन बचता है, च हटा दें तो मन बचता है, और म भी हटा दें तो न बचता है। आचमन अपने अंतिम अक्षर तक भी निरर्थक नहीं होता, इसीलिए आचमन आचमन होता है। मैं ऐसी ढेर सारी अच्छी बातें कर सकता हूं, लेकिन सोनरूपा जी ने कहा है कि आज अच्छी बातें करने के लिए और ढंग के लोग हैं, तो मुझे वो ही करना है जो मैं करतूत करता हूं, प्रयास करता हूं उसके लिए। दरअसल क्या है सोनरूपा जी, हम लोग रोज़ कवि सम्मेलनों में जाते हैं तो हम उत्सर्जन अवस्था में होते हैं। हमारे भीतर जो रस भरा हुआ है कविता का, उसे कवि सम्मेलन के मंच सोख लेते हैं। हम टोटके करते हैं, टोने करते हैं, तमाम तरीके से तालियां बजवा लेते हैं और सूख कर घर लौटते हैं। आचमन में आए हैं तो मन है कि कुछ भर कर जाएं, इसीलिए ये सब कवि आपको अच्छी कविताएं सुना रहे हैं। और विश्वास कीजिए, ऐसे कार्यक्रमों की जो ये परंपरा शुरू हुई है विशाल जी, ये परंपरा तब धीमी पड़ जाएगी, कमज़ोर पड़ जाएगी अगर इन अच्छी कविताओं पर आपका समर्थन उन चुटकुलों से कम रह जाएगा जो अभी कवि सम्मेलनों में चल रहे हैं। एक बार बताइए कि कवि सम्मेलन सुनने वाले लोग अवध में मौजूद हैं। दिल बच्चा है, सपनों के संग पिकनिक करता रहता है। दिल बच्चा है, सपनों के संग पिकनिक करता रहता है। बूढ़ा एक दिमाग हमेशा चिक चिक करता रहता है। और वक्त जिसे तुम सारी दुनिया का सरताज समझते हो, मेरी एक दीवार घड़ी में टिक टिक करता रहता है। तो हम कबीर के वंशज हैं, वक्त को अपने घड़ियों में कैद करना जानते हैं। आइए कुछ अच्छी बातें कर लेता हूं, फिर उस पर आ जाऊंगा जो करने के लिए बुलाया गया है। अभी पिछले दिनों मेरी ओपन हार्ट सर्जरी हुई, पंवार जी इसके साक्षी हैं, वो साथ रहे उस पूरे संघर्ष के दौर में। तो जब सर्जरी होनी थी तो डॉक्टर ने ढाई तीन किलो टेस्ट कराए।
आजकल टेस्ट संख्या में नहीं होते, किलो के हिसाब से होते हैं। तो इतनी मोटी फाइल बनाई, एम आर आई, एम आर आई, जो जो हो सकता था उल्टे सीधे अक्षर करके सब कराया। और सब कुछ करा के मुकुल भाई डॉक्टर साहब ने मुझे जो बात बताई वो मैं बचपन से जानता था। डॉक्टर साहब ने कहा चिराग जी आपका दिल बड़ा है, लेकिन जो बात फिर मैंने डॉक्टर को बताई वो डॉक्टर साहब नहीं जानते थे। मैंने कहा डॉक्टर साहब संवेदना में और विज्ञान में यही अंतर है, विज्ञान में दिल का बड़ा होना एक रोग है और संवेदना में दिल का बड़ा होना एक उपलब्धि है। ऑपरेशन होना था, 20% वर्किंग कंडीशन का हार्ट था। डॉक्टर को यह टेंशन थी कि ऑपरेशन सक्सेस होगा या नहीं होगा, घर वालों को यह टेंशन थी वापस लौट कर आएगा या नहीं आएगा। मेरी टेंशन अलग थी। अभी आपने बुजुर्गों के मुंह से सात्विक प्रेम की कविताएं सुनी, अब मैं अपनी उम्र की कविताएं आपको सुना रहा हूं। जहां जहां युवा बैठे हों जरा ताजे प्रेम से जागृत होना। ऑपरेशन थिएटर में लेटे हुए चार पंक्तियां लिखी थी, अपना दर्द आप लोगों का ठहाका बनाने का प्रयास करता हूं कि धड़कन का कोहराम छपा तो क्या होगा। अक्षत भाई, धड़कन का कोहराम छपा तो क्या होगा, अनलिखा पैगाम छपा तो क्या होगा, ईसीजी करवाने से डर लगता था, ग्राफ में उसका नाम छपा तो क्या होगा। तालियां कमजोर रह गई। तो इस डर से निकल निकला के खैर मैं जिंदा आप लोगों के सामने हूं। मनु ने बहुत शानदार गीत सुनाए और जब मनु को सुन रहा था तो पंवार जी उधर से कह रहे थे कि रमेश शर्मा याद आ गए। मैंने कहा ये हमारा सौभाग्य है कि आने वाली पीढ़ी ऐसे कविताएं लिख रही है जिनको सुनकर वो कवि याद आ रहे हैं जो शुद्ध कविता लेकर मंच पर आए और शुद्ध कविता लेकर मंच पर बने रहे। मैं मनु को बहुत बधाई देता हूं, खूब आशीष देता हूं। बहुत हो गई ज्ञान की बातें, अब आ जाते हैं अपनी पर। बता रहे थे इनकी पत्नी भी कवित्री है, तो बुलाया क्यों नहीं? पता सब कुछ है, बुलाएंगे नहीं। यही हमारे साथ होता है। मैं तो ये भी नहीं कर सकता था कि अपनी वाली को सामने बैठाकर कविता सुनाऊं, आपने तो हिम्मत फिर भी कर ली। अभी इसकी चार महीने पहले शादी हुई है, अपनी ही प्रेमिका से शादी कर ली है, ये कोई बहुत अच्छी बातें नहीं है। प्रेम मनुष्य को मूर्ख बनाने के लिए प्रकृति द्वारा रचा गया विधान है। प्रेम की कितनी भी कविताएं सुन लो, अंत में उसका भावार्थ निकालोगे तो आपके हाथ में कुछ नहीं बचेगा। एक प्रेमी और प्रेमिका समुद्र के किनारे खड़े हैं। प्रेमी ने भावुक होकर प्रेमिका से पूछा, डार्लिंग तुम मुझे कब तक प्यार करोगी? सुनकर प्रेमिका की आंखों में आंसू भर आए। उसने एक आंसू समुद्र में गिराया और कहा, जब तक तुम इस खारे समुद्र में से ये खारा आंसू ढूंढ पाओगे, मैं तुम्हें तब तक प्यार करूंगी। सुनकर समुद्र प्रकट हुआ।
दोनों हाथ यूं रखी कमर पे, बोला सालो ये फालतू की बातें तुम्हें सूझती कहाँ से हैं? कुल मिला के फालतू की बातें हैं, इससे ज़्यादा इनमें दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है।